कुछ बातों को गोल गोल घुमाने से कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए बिल्कुल साफ साफ बोलूँगी। अगर तो we love somebody truly, हमें किसी से प्यार है, मोहब्बत है, इश्क है, दिल से है, तो फिर जो आगे मैं पॉइंट्स बताने वाली हूँ उनमें से हम वो काम उसके साथ कभी नहीं करेंगे, सोच भी नहीं सकते उसके साथ करने के लिए। लेकिन अगर हम करते हैं या हमने कभी सोचा या हम सोचेंगे तो फिर वो प्यार नहीं है, वो ज़िद है, वो ईगो है, वो बीमारी है, बस। बकवास बातें ये, it's sheer nonsense. चाहे वो लड़का लड़की के साथ करे या लड़की लड़के के साथ करे या शादी से पहले हो या शादी के बाद हो, उसकी मर्ज़ी के बगैर उसका पीछा करना, जहाँ वो जा रहा है या जा रही है उसके पीछे पीछे जाना, it's called stalking. उसकी मर्ज़ी के बगैर उसके साथ ये करना is harassment, not प्यार। उसकी मर्ज़ी के बगैर कहीं से उसका नंबर सोर्स कर लेना और उसके बाद व्हाट्सएप पे बार बार मैसेजेस करके तंग करना, उसकी प्रोफाइल पिक्चर देख के बेकार के कमेंट्स भेजना, फाइनली एक मैसेज आए कि ब्लॉक कर दिया जाएगा, उसके बाद भी करते रहना। I mean how is it love यार, it's not love at all. घर अगर आसपास हो तो हर वक्त बाहर खड़े उसका इंतज़ार करते रहना, या उसके घर के आसपास के चक्कर लगाना, या उसके दोस्तों से जानबूझ के फ्रेंडशिप करना, या घर ही में घुसाना किसी बहाने जो उसको बिल्कुल अनॉय कर रहा है, मतलब that person is not liking it. ये प्यार है या परेशानी है? उसे बार बार मिस्ड कॉल्स देते रहना, इतना कॉल करना, इतना कॉल करना कि वो अपना नंबर बदल दे या फिर फ़ोन बंद करके बैठ जाए या फिर ब्लॉक कर दे। ये मोहब्बत थोड़ी होती है, ये परेशान करना होता है सीधा सीधा। आपको पता है मैं इतने सारे एसिड अटैक विक्टिम से मिली हूँ जिनके मुंह पे या फिर उनकी बॉडी पे एसिड फेंक दिया गया था, और ज़्यादातर उनमें से मुझे बताते हैं कि उन लोगों ने ये काम किया जो एक टाइम पे उनसे कहते थे कि वो उनसे बहुत प्यार करते थे, और जब इन लड़कियों ने बोला कि वो उनसे प्यार नहीं करती तो उनके साथ उन्होंने ये काम किया। तो किसी भी तरह की बदले की भावना दिल में रखना कि अगर उसने वापस मुझे प्यार नहीं किया तो मैं ये कर दूंगा, ये कर दूंगी, ये तो प्यार बिल्कुल नहीं है, ये एक तरह की बीमारी है। और शादी के बाद ये सोच लेना कि अब अपना पार्टनर वैसी ही ज़िंदगी बिताएगा जैसी हम चाहते हैं, इस तरह की उम्मीद करना ये भी प्यार नहीं है, कोई मोहब्बत नहीं है। जिस इंसान से हम इतना प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, उसके सामने अगर नकली चेहरा लेके घूमेंगे, कोई दिखावा करेंगे, एहसान जताएंगे, तो वो प्यार तो नहीं है, वो सिर्फ एक नाटक है। और नाटक हम उनसे नहीं करते जिनसे हम प्यार करते हैं। किसी का फ़ोन चेक करना, किसी का मेल चेक करना, उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन एक्सेस करना बगैर उसकी इजाज़त के is breach of privacy, and breach of privacy is breach of trust. ये तो उसके साथ हम कर ही नहीं सकते जिससे हम प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं। उसकी तो बुनियाद ही यकीन है ना, ट्रस्ट है, भरोसा है, वो ही हिल गया तो फिर क्या प्यार है? या फिर उसका पीछा करवाना, अगर किसी चीज़ को लेकर शक है तो बात करना है, उससे पूछना है, और अगर वो ट्रस्ट, वो यकीन, वो भरोसा नहीं रहा तो प्यार भी नहीं रहा। मजाक में ही सही उसके घर वालों का, उसके फ्रेंड्स का, उसके जानने वालों का मजाक उड़ाना। मजाक उड़ाना है तो अपने घर वालों का, अपने फ्रेंड्स का उड़ाना चाहिए। कभी कभी ये जोक कुछ ज़्यादा ही दूर चला जाता है और किसी को भी अच्छा नहीं लगता अगर उसके घर वालों के बारे में कुछ भी बुरा कहा जाए। तो किसी को भी नीचे दिखाने से प्यार बढ़ता तो नहीं है, घटता है और कभी कभी बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। अगर किसी भी तरह से हम उसके सपने मारने के लिए ज़िम्मेदार हैं, उसको उसके शौक़ से दूर रखा हुआ है, उसके ईमान, उसके धर्म, उसके रिलीजन, उसके मज़हब, उसके अंतरात्मा, उसके फेथ, उसके बिलीफ पे उंगली उठाई है या सवाल उठाया है, तो फिर तो यकीनन हम उससे प्यार नहीं करते।